Hi guys, welcome back to my YouTube channel Vishal Pandey education. Friends, हमने अब तक टेंस में 20 पार्ट अपलोड कर चुका है और ये इक्कीसवां पार्ट है जिसमें हम डिस्कस करेंगे futurecontinuoustense के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम futurecontinuoustense की पहचान देखेंगे, फिर इसमें अफर्मेटिव सेंटेंस देखेंगे और निगेटिव देखेंगे। फिर अगला लेक्चर जो हमारा आएगा, यानी कि जो टेंस का पार्ट 22 आएगा, उसमें हम डिस्कस करेंगे फ्यूचर कंटिन्यूअस के इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव सेंटेंस के बारे में, ठीक है। तो इस तरह से बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। सबसे पहले चलते हैं फ्यूचर कंटिन्यूअस के पहचान की ओर। पहचान में लिखा है फ्रेंड्स हमने, जिस वाक्य के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आदि शब्द आते हैं, वो क्या कहलाते हैं आपके futurecontinuoustense, ठीक है। अगर कोई भी वाक्य दिया हुआ है और उस वाक्य के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे ये शब्द आते हैं तो क्या कहे जाएंगे, वो futurecontinuoustense कहे जाएंगे, ठीक है। अब चलते हैं हम रूल की तरफ, यानी कि कोई अगर आपको फ्यूचर कंटिन्यूअस मिल जाता है तो उसका ट्रांसलेशन हम कैसे करेंगे, उसका रूल होगा। तो अफर्मेटिव का रूल हम देखते हैं सबसे पहले। तो अफर्मेटिव का रूल है फ्रेंड्स, सब्जेक्ट will या शैल बी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और ऑब्जेक्ट फिर अदर्स, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, हमने जब फ्यूचर इंडेफिनिट पढ़ा तो उसमें क्या था कि सब्जेक्ट will या शैल और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट अदर्स था, ठीक है। वहाँ पे बी नहीं था और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी नहीं लगता था, केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती थी। लेकिन थोड़ा सा इसमें डिफरेंस क्या है कि विल या शैल के बाद हमने बी का यूज़ कर दिया है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड कर दिया है। तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान में रखिएगा, इसीलिए मैंने बता दिया कि ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो जब रिलेट करके पढ़ेंगे तो चीज़ें आसान होती है, मैं बार बार यही कहता हूँ। तो ऐसा अगर कुछ भी मिलता है, जैसे फ्यूचर कंटिन्यूअस आपको मिला तो इसको रिलेट कर लिया करिए आप लोग, जिससे मतलब मिलता जुलता हो उससे रिलेट करके पढ़ेंगे तो पिछला वाला भी आपका रिवाइज हो जाएगा और क्या हो जाएगा, ये आसान भी हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से ये आपका रूल हो गया। अब चलते हैं एग्जाम्पल की ओर फ्रेंड्स। पहला एग्जाम्पल हमने लिया है, वह स्कूल जा रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहले रूल को हमने क्यों बताया, क्योंकि ट्रांसलेशन में रूल सबसे बड़ा आपका पॉइंट होता है। अगर रूल आपको पता है तो आपको ट्रांसलेशन में कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे कि हमने क्या दिया है फर्स्ट एग्जांपल, वह स्कूल जा रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहले रूल कहता है कि आप सब्जेक्ट लाइए। आप सब्जेक्ट कैसे पता करते हैं, ऑब्जेक्ट कैसे पता करते हैं, वर्ब, ये सब कुछ हमने बेसिक ऑफ English grammar के लेक्चर में डिस्कस कर लिया फ्रेंड्स। अगर वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो आप पहले डिस्क्रिप्शन में मैं प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा बेसिक ऑफ English grammar का, वो जाके चेक कर लीजिएगा ताकि आपको टेंस अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ फ्रेंड्स, देखिए इसमें सब्जेक्ट, अब आपको पता होना चाहिए कि सब्जेक्ट कहाँ से आता है, कैसे पता करते हैं, वाक्य में सब्जेक्ट क्या होता है, अगर यहाँ पे वह है तो वह का ट्रांसलेशन क्या होगा, ये सब कुछ हम बेसिक ऑफ English grammar में डिस्कस कर लिया है। तो आप उसको पहले देख लीजिएगा वीडियो को, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक ऐड कर दूंगा।
उसके बाद अब देखते हैं फ्रेंड्स रूल। रूल क्या कहता है कि सब्जेक्ट लाइए, फिर रूल कहता है कि विल या शैल का यूज़ करिए। तो ये भी हम बता चुके हैं आपको फ्यूचर इंडेफिनिट में ही कि विल या शैल, तो शैल का यूज़ कब करते हैं, आई और वी अगर सब्जेक्ट है तब शैल का यूज़ करते हैं, बाकी कोई भी सब्जेक्ट आपका आता है उसके साथ हम विल का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ही है तो हमने विल का यूज़ किया। फिर रूल देखिए क्या कहता है फ्रेंड्स कि बी का यूज़ करिए, ठीक है। तो बी, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, तो हमने बी लगाया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लगाया, फिर ऑब्जेक्ट अदर्स। तो इस तरह से हम ट्रांसलेशन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट नहीं है तो अदर्स में हो जाएगा स्कूल, ठीक है। ऑब्जेक्ट कैसे पता करते हैं, क्या या किसको से, वह क्या गया, ठीक है, या किसको गया। तो इस तरह से आंसर कुछ नहीं मिल रहा तो अदर्स हो जाता है जो नहीं होता, ठीक है। तो अदर्स हो गया, फिर फुल स्टॉप हमने कर दिया, तो इसका ट्रांसलेशन हो गया friends, he will be going to school, ठीक है। सेकंड एग्जांपल देखते हैं, अब सूरज निकल रहा होगा। तो इसमें सब्जेक्ट सबसे पहले देखेंगे, तो सब्जेक्ट हमारा हो गया द सन, उसके बाद विल या शैल में से विल का यूज़ करेंगे। फिर रूल कहता है बी लाइए, तो बी हमने यूज़ किया। फिर रूल कहता है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, तो हमने राइजिंग। उसके बाद रूल कहता है कि ऑब्जेक्ट, तो चूंकि ऑब्जेक्ट इसमें नहीं है, क्यों नहीं है, कैसे पता करते हैं, ये सब कुछ मैं बता चुका हूँ फ्रेंड्स, तो आप पता कर लीजिएगा। इसमें ऑब्जेक्ट चूंकि आपका नहीं है तो अदर्स हमने नाउ ला दिया, तो इस तरह से इसका ट्रांसलेशन हो गया friends, the sun will be rising now, ठीक है। उसके बाद चलते हैं थर्ड एग्जाम्पल पे, मेरा भाई गाना गा रहा होगा। तो सब्जेक्ट हो गया my brother, उसके बाद विल या शैल में से विल का यूज़ करेंगे, फिर रूल के अकॉर्डिंग बी लाएंगे। उसके बाद रूल कहता है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, तो हमने सिंगिंग कर दिया। उसके बाद क्या गाता है, तो गाना, यहाँ पे सॉन्ग क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, तो और अदर्स कुछ नहीं बचा, तो यहीं पे फुल स्टॉप कर देंगे। और इसका ट्रांसलेशन हो गया friends, my brother will be singing a song, ठीक है। ये सब कुछ आपको कभी तभी कंफर्म होगा फ्रेंड जब बेसिक ऑफ English grammar का आपने लेक्चर देखा होगा। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि डिस्क्रिप्शन में मैं प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा, आप जाके उस वीडियो को पहले चेक कर लीजिएगा, उसके बाद ही टेंस को पढ़िएगा। क्यों? क्योंकि चीज़ें जो बनाई गई हैं फ्रेंड्स वो इसी तरीके से बनाई गई हैं कि जब लो लेवल से पढ़ते जाओगे तभी हाई लेवल का समझ में आएगा, यानी कि आप टेंस पढ़े हो तभी आपको एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस आएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप बेसिक आप पहले समझ जाइए कि सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, वर्ब क्या होता है, तभी तो मैं रूल बार बार कोई भी टेंस है उसमें मैं रूल लिखवाया हूँ, ठीक है। तो जब रूल आप कैसे पता करेंगे, जब आपको पता होना चाहिए कि सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, अदर्स क्या होते हैं, या फिर वर्ब क्या होता है, तो इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ, ठीक है। फोर्थ एग्जाम्पल पे चलते हैं, वह सब्जी बेच रहा होगा। यहाँ पे सब्जेक्ट आपका ही हो गया, फिर विल, फिर बी, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, उसके बाद क्या, तो सब्जी, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट आपका वेजिटेबल्स है, अदर्स कुछ नहीं है, तो फुल स्टॉप। तो इस तरह से इसका ट्रांसलेशन हो गया friends, he will be selling vegetables, ठीक है। आप ट्रांसलेशन करने के बाद ये देखा करिए, ट्रांसलेशन करने के वक्त आपने सब्जेक्ट क्या लिया है, उसके बाद क्या है, वर्ब क्या है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, अदर्स। तो इस तरह से आपका रिवाइज भी होगा रूल और ट्रांसलेशन भी गलत नहीं होगा, ठीक है। अब चलते हैं इसके निगेटिव में। तो निगेटिव में कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, केवल विल या शैल और बी के बीच में हमको नॉट का यूज़ कर देना है, बाकी अफर्मेटिव का ही सारा रूल है, ठीक है। देखिए आप, विल या सेल और बी के बीच में हमने क्या कर दिया, नॉट का यूज़ कर दिया है केवल, बाकी सब क्या है वैसे ही रूल है, ठीक है। तो ये चीज़ बस ध्यान करिएगा कि नॉट का यूज़ कहाँ करना है। एग्जाम्पल पहला देखते हैं, माता जी खाना नहीं बना रही होंगी, तो सब्जेक्ट हमारा द मदर हो गया। उसके बाद विल या सेल में से किसका यूज़ करेंगे, विल का। क्यों? क्योंकि आई और वी के साथ केवल हम सेल का यूज़ करते हैं, इसलिए हमने विल का यूज़ किया। फिर रूल कहता है कि विल के बाद नॉट लाइए, उसके बाद बी लाइए, तो हमने नॉट लाया, बी लाया, क्यों? क्योंकि निगेटिव सेंटेंसेस है। फिर रूल कहता है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, तो हमने कुकिंग कर दिया फ्रेंड्स। उसके बाद क्या क्या बना रही हैं, तो फूड, तो फूड आपका ऑब्जेक्ट हो गया, और चूँकि अदर्स नहीं है तो हम यहीं पे अपने सेंटेंस को स्टॉप कर देंगे और इसका ट्रांसलेशन हो गया the mother will not be cooking the food, ठीक है। सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं फ्रेंड्स, धोबी मेरे कपड़े नहीं धो रहा होगा। The washerman यहाँ पे आपका सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद हमने विल लाया, उसके बाद नॉट, उसके बाद बी और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G washing हो गया। उसके बाद क्या धो रहा होगा, तो माई क्लॉथ, तो यहाँ पे क्लॉथ्स क्या हो गए फ्रेंड, माई क्लॉथ्स क्या हो गए, ऑब्जेक्ट हो गए, अदर्स यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो स्टॉप कर देंगे। और इस तरह से इसका भी ट्रांसलेशन हो गया, the washerman will not be washing my clothes, ठीक है। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं, हवा में बादल नहीं तैर रहे होंगे। The clouds यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया फ्रेंड्स, उसके बाद विल लाया हमने, उसके बाद नॉट का यूज़ किया, फिर बी का यूज़ किया, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, तो तैरना का क्या होता है फ्लोट, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G हमने ऐड कर दिया फ्लोटिंग। और उसके बाद ऑब्जेक्ट लाते हैं, चूँकि ऑब्जेक्ट कुछ नहीं है यहाँ पे है तो इसलिए हमने in the air directly others ला दिया और स्टॉप कर दिया, और इसका ट्रांसलेशन हो गया the clouds will not be floating in the air. चलते हैं आज के लास्ट एग्जाम्पल की ओर, वे क्रिकेट नहीं खेल रहे होंगे, तो यहाँ पे दे आपका सब्जेक्ट हो गया फ्रेंड्स। उसके बाद हमने रूल में क्या लिखवाया है, सब्जेक्ट के बाद विल का यूज़ करेंगे, तो हमने विल का यूज़ किया। फिर हमने लिखवाया कि नॉट का यूज़, तो नॉट, उसके बाद बी, तो बी भी हमने लाया। फिर लिखवाया कि रूल में क्या लिखवाया है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, तो हमने प्लेइंग कर दिया। उसके बाद क्या खेल रहे हैं, तो क्रिकेट, तो क्रिकेट यहाँ पे क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। और अदर्स लाते हैं उसके बाद, तो चूंकि अदर्स कुछ भी नहीं है तो इस तरह से हमारा ट्रांसलेशन क्या हो गया friends, they will not be playing the cricket, ठीक है। तो कोई भी ट्रांसलेशन अगर आप कर रहे हैं फ्रेंड्स तो उसमें बस ये ध्यान रखिए कि रूल क्या कह रहा है कि सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट आप ढूंढिए पहले, कैसे पता करते हैं, तो ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए, तो सब्जेक्ट आप लाइए। फिर आप रूल क्या कहता है, विल या सैल, तो विल या सैल लाइए। फिर रूल कहता है कि नॉट, तो नॉट लाइए। फिर रूल कहता है बी, तो बी लाइए। फिर रूल कहता है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है I N G, तो वो लाइए। ऑब्जेक्ट लाइए, तो ऑब्जेक्ट क्या है वाक्य में, उसका ट्रांसलेशन क्या होगा उसको लाइए। फिर जो भी बचता है वाक्य में वो अदर्स हो जाता है, तो उसके बाद अदर्स लाइए। और अगर अफर्मेटिव निगेटिव है तो स्टॉप कर दीजिए, इंट्रोगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव सेंटेंसेस है तो क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए। तो रूल के हिसाब से जब भी आप ट्रांसलेशन करेंगे तो आपका कभी भी गलत नहीं होगा, कितना भी हार्ड आपको दे दिया जाए ट्रांसलेशन, कभी भी गलत नहीं होगा। तो इसीलिए आप रूल को ध्यान में रखिए और इस तरह से आपका रूल रिवाइज भी हो जाएगा, रूल आपको रटना नहीं पड़ेगा। और सेकेंड चीज़ क्या है कि जैसे मैंने चार एग्जाम्पल इसमें कराया, तो एक दो एग्जाम्पल आप अफर्मेटिव का और एक दो एग्जाम्पल कम से कम बता रहा हूँ फ्रेंड्स निगेटिव का आपने प्रैक्टिस करिएगा घर पे।
और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके, लेकिन कम से कम दो तो होना चाहिए ताकि रूल अपने से रिवाइज हो जाए। और जैसे हमने बताया कि सब्जेक्ट तो सब्जेक्ट क्या है, फिर ऐसे ऐसे करके अगर जैसे हमने बताया वैसे पढ़ोगे तो आपका रूल भी रिवाइज हो जाएगा, रटना नहीं पड़ेगा और सारी चीज़ें सही हो जाएंगी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching friends, और मिल।